साथियों बड़े रिफॉर्म्स के लिए हमारी सरकार बहुत ही प्रतिवत्त है और हम इसी के द्वारा देश में प्रगति की राह को चुनना चाहते हैं साथियों देश में नई व्यवस्ताय बं रही है वे देश को आगे ले जाने के लिए अनेक बीद नीत्यों को अनेक बीद पॉलिसिस को निरंतर बनाये जाये और नए शिच्ट्रिमपर देश को भरोचाभी बढ़ता रहता है निरंतर बढ़ता रहता है आज जो 20-25 साल का नवजवान है जो 10 साल पहले जब 12-15 साल की उमर का नवजवान था उसने अपनी आखों के सामने ये बड़लाब देखा है दस साल के फीतर फीतर उसके सपनों को आकार मिला है धार मिली है और उसके आत्मे विश्वास में एक नई चेतना जगी है और बही देश का एक नया सामर्त के रुपे उभरना जोए देखा है आज बिश्व फर में भारत की साख बड़ी है भारत के प्रति देखने का नजरिया बड़ला है आज बिश्व में युवाओं के लिए संभावनाओं के द्वार खुले है रोजगार के अंगिनित नए अवसर जो जाएदा आजादी के इतने सालों के बाद भी नहीं आये थ वाज उनके दर्वाजे पर दस्तक दे रहे हैं संभावनाओं बढ़ती गई हैं नए मोके बन रहे हैं मेरे देश के युवाओं को अब धीरे धीरे चलने का इरादा नहीं है मेरा देश का नव जवान इंक्रिमेंटल प्रगति में विश्वाथ नहीं करता ब्रदेश का नव जवान छलांग मारने के मूड में है वो छलांग मारके ने के नई सिद्वियों को प्राप्ट करने के बूड में है मैं कहना चाहूंगा भारत के लिए गोलने नेरा है वेश्विक परिस्थितियों के तुलना में भी देखें ये गोलने नेरा है ये हमारा स्वर्णिम कालखंड है मेरे त्यारे देश वाजियो ये आवसर हमें जाने नहीं देना है ये मोका हमें जाने नहीं देना चाहिए और इसी मोके को पकड़ करके अपने सपने और संकल्पों को ले करके चल पड़ेंगे तो हम देश की स्वाणिम भारत की जो अपेक्षा और हमें विश्चित भारत का 2047 का लक्ष हम पूरा करके रहेंगे